नमस्कार दोस्तो मेरा नम प्रिंस है और मेरे चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एंडियो में होने वाले तरद के बारे में तो ऐसे के बारे में चर्चा करेंगे आज हम इसी के बारे में चर्चा करेंगे तो गैस यदि आप इस information को जानना चाहते हो तो बने रही इस वीडियों के last तक दोस्तों यदि आपके पास कोई ऐसा patient आ जाता है जिसको heel में या फिर उसके एडियों में proper pen बना रहता है तो सबसे पहले हम उसको diclofenac gel या फिर methyl cellulite ointment का use करवाते हैं लेकिन दोस्तों environment से अगर बहुत अच्छा result नहीं निकलता तो हमें उस condition में patient को कुछ oral doses देने होते हैं जैसे कि patient को हम ciprofloxacin 500 mg शुवाशाम दे शकते हैं और इसके बाद visolan 5 mg शुवाशाम दे शकते हैं और इसके बाद zero dial SP शुवाशाम यूज करवा सकते हैं और इसके बाद neuroveon fold शुवाशाम patient को देना होता है और इसके बाद pen top DSR जो की capsule form में available होता है इसका यूज हमें शुवाशाम बासी फेट करवाना चाहिए और patient को advice देना चाहिए कि patient हमेशा गुन गुने पानी का शेवन करें क्योंकि यदि patient paltering या फिर ठंडे पानी का शेवन करता है तो उससे थोड़ा problems होने लगते हैं और दोस्तो इन सारी medicine का यूज है patient को properly 7 दे तक करवाना चाहिए इसके बाद यदि patient ये कहता है कि नहीं मुझे properly relief रहता है तो maximum 10-15 तिन इन दवाओं का शेवन करवाए जाशकता है और दोस्तो जदि patient ये बोलता है कि मुझे इन medicine से कोई relief नहीं मिलता है मुझे properly मेरे heel में pen बनाई रहता है तो उस condition में patient को एक शरी करवाने के बाद उसको neuropathic surgeon से treatment लेने के लिए बोला चाहिए शो आयोप की ये वीडियो आपको पसंद आये होगे वीडियो पसंद आये हो तो please like कीजिए शेर कीजिए यगर आपने हमार चलगो अभी तक subscribe नहीं किया तो please subscribe कर लें तो फिर मिलता हूं मैं अपने next वीडियो में तब तक की लिए बेस टॉप लगे